छोटे हो या बड़े, बच्चे हो या बूढ़े, हर कोई इस recipe को चख के वाह वाह कर उठेगा। Hello friends, welcome to Mamtas kitchen. आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ chocolate mousse बनाने का तरीका। यह chocolate mousse आप घर पर भी आसानी से बना सकते हैं, परंतु आज मैं आप लोगों को दिखाने वाली हूँ पैकेट में जो पाउडर मिलता है उससे chocolate mousse कैसे आसानी से बना सकते हैं। इसकी ख़ास बात यह है कि बहुत ही आसानी से बन जाता है, इसमें आपको कोई मशक्क़त नहीं करनी पड़ती और इसका उपयोग आप केक की आइसिंग में भी कर सकते हैं या फिर ऐसे ही chocolate mousse को खा सकते हैं। तो चलिए देखते हैं recipe. इसके लिए यहाँ ब्लू बर्ड का chocolate mousse यह किसी भी जनरल स्टोर पर आपको आसानी से मिल जाएगा, उसे लेकर आइए और इससे बनाइए chocolate mousse. इसके लिए एक बर्तन में 200 मिलीलीटर दूध लें। यह दूध मैंने उबाल कर ठंडा करके लिया हुआ है। इसमें इस पैकेट में मिला हुआ पूरा पाउडर डाल देना है। इस पाउडर को दूध में अच्छी तरह से घोलना है। चम्मच की सहायता से इसे अच्छी तरह से घोलिए ताकि इसमें एक भी गुठली ना रहने पाए। जब यह पूरी तरह से घुल जाएगा तो हल्का सा गाढ़ा हो जाएगा। आप यहाँ पर इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं। जब यह इस तरह हो जाए, इसमें एक भी गुठली ना रहे, तब इसे हमें फ्रिज में रखना है करीबन 15 से 20 मिनट के लिए। 15 से 20 मिनट के बाद यह और थोड़ा गाढ़ा हो जाएगा और ऐसा दिखने लगेगा। फिर हमें इसे फेंटना है। इसके लिए मैंने यहाँ पर इलेक्ट्रिक मिक्सर का यूज़ किया है। इससे बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट आता है। इसे शुरुआत में लो स्पीड पर चलाना है करीबन एक मिनट के लिए। उसके पश्चात स्पीड को आप बढ़ा सकते हैं। आधा मिनट तक उससे ज़्यादा स्पीड पर करें। उसके पश्चात सबसे आखिरी में इसे और आधा मिनट या एक मिनट फुल स्पीड पर चलाएं। ऐसा करने से आप देख सकते हैं उसमें गाढ़ापन और क्रीमीपन आ गया है। इस बात का भी ध्यान रखें कि हमें इसे पिघलने नहीं देना है। यदि गर्मियों में आप इसे बना रहे हैं तो नीचे बर्फ़ रखें और उस पर यह बर्तन रखें और फिर इसे फेंटें। इन शॉर्ट हमें मिश्रण को ठंडे ही बने रखना ज़रूरी है, तभी यह अच्छी तरह से फेंटा जाएगा। आप देख सकते हैं मिश्रण कितना स्मूथ और क्रीमी लग रहा है। अब हमें इसे पुनः फ्रिज में रखना है। करीबन आधे घंटे के लिए इसे फ्रिज में रखने के पश्चात जब आप इसे चेक करेंगे तो यह एकदम तैयार मिलेगा केक पर आइसिंग करने के लिए या फिर mousse को सर्व करने के लिए। आप चाहें तो केक पर इस तरह से चॉकलेट आइसिंग कर सकते हैं या तो इसे किसी बोल में इसे मूस की तरह सर्व कर सकते हैं। ऊपर आप जो चाहे डेकोरेशन कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर स्प्रिंकल्स अवेलेबल नहीं थे, इसलिए सौंफ की गोलियों का इस्तेमाल किया है। आप चाहें तो इसे चॉकलेट बॉल्स या फिर सिल्वर बॉल्स से भी डेकोरेट कर सकते हैं, या फिर एक और नई डिश पारपेट बनाकर भी इसे सर्व कर सकते हैं, जिसकी recipe मैं जल्द ही आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो है ना इसे बनाना एकदम आसान, यम्मी क्रीमी चॉकलेट मूस। बनाइए, खाइए, खिलाइए, एंजॉय कीजिए। धन्यवाद।